Hello and welcome to my channel. आज हमें देख रहे हैं Libra यानी तुला राशि के लिए अप्रैल 2024 में आप लोगों की लव लाइफ कैसे रहेगी, इसी को लेकर ये रीडिंग है। गर्ल्स बॉय सभी के लिए रीडिंग होगी, जो सिंगल है, मैरिड कपल्स हैं, यहाँ पर अगर किसी रिलेशनशिप में है तो आप सभी के लिए यहाँ रीडिंग और मैसेजेस होंगे। यहाँ मैं कार्ड शफल कर रही हूँ और देखते हैं आपके लिए क्या मैसेज है। ये कार्ड्स आए हैं आपके लिए और काफ़ी कुछ मैसेजेस हैं। फर्स्ट अगर टैरो डे के साथ स्टार्ट करें आपके लिए रीडिंग, तो यहाँ आपके लिए कार्ड आया है फोर ऑफ सोर्ड्स का। आप में से कुछ लोग जेमिनी, Libra, एक्वेरियस के साथ रिलेशनशिप में हैं और यहाँ ऐसा लग रहा है कि कुछ लोगों की लाइफ में ब्रेकअप का फेज चल रहा है और ये चीज़ यहाँ आई है और इसी वजह से काफ़ी ज़्यादा नाराज़ हैं आप अपने पार्टनर से। कुछ लोगों के लिए ऐसी एनर्जीज हैं और एयर साइन का एक कनेक्शन था और इसी वजह से आप बहुत ज़्यादा अपने आप को अकेला महसूस कर रहे हैं और यही चीज़ यहाँ पे भी आई है। टू ऑफ सोर्ड्स, आप में से कुछ लोग डेफिनेटली जेमिनी, Libra, एक्वेरियस के साथ रिलेशनशिप में हैं। मिथुन, तुला और कुंभ उनकी राशि हो सकती है जिनके साथ अभी तक आप इन्वॉल्व थे, पर उन्होंने शायद आपको क्लियरिटी नहीं दी या फिर आपको थर्ड पार्टी में डाला उन्होंने और ये चीज़ यहाँ दिख रही है। या तो हो सकता है ये कोई पर्सन हो थर्ड पार्टी या फिर उनका परिवार ही थर्ड पार्टी है। आपको ऐसा लग रहा है कि उन्होंने काफ़ी ज़्यादा दो राह पे एक ऐसी स्थिति में लाकर खड़ा कर दिया कि आप समझ नहीं पा रहे आपको किस तरफ जाना है, इस तरह का यहाँ दिख रहा है। और प्यार परिवार में से एक को चुनना है या फिर कोई और पर्सन है और आप में से किसी को चुनना है, ऐसी कोई मुश्किल उलझन है, इस तरह का भी सिचुएशन कुछ लोगों के साथ है। पर यहाँ कार्ड बहुत अच्छा है आपके लिए, सिक्स ऑफ कप्स। तो इस मंथ में आप कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसिस से मिल सकते हैं। कर्क, मीन और वृश्चिक राशि के लोगों का लव प्रपोजल, मैरिज प्रपोजल आ सकता है और ये आपके पास्ट लाइफ लवर हो सकते हैं। और यहाँ इस मंथ में आप उनसे कनेक्ट हो सकते हैं। काफ़ी इमोशनल ये पर्सन हो सकते हैं, इंटेलिजेंट हो सकते हैं और क्रिएटिव ये पर्सन हो सकते हैं। नेक्स्ट कार्ड भी बहुत अच्छा आया है आपके लिए, एस ऑफ कॉइन्स का। तो आप कैरियर में नई शुरुआत करेंगे और वहीं आपको कोई पर्सन मिल सकते हैं जो बहुत वर्क ओरिएंटेड हैं, कामकाजी हैं, बहुत मेहनती हैं और इसी तरह के इंसान से आप अपने वर्क प्लेस में मिल सकते हैं इस मंथ में। वही नेक्स्ट कार्ड आपके लिए आया है टेम्परेंस का कार्ड है। तो यहाँ इस मंथ में आप ऐसे इंसान से भी मिल सकते हैं जो सैजिटेरियस हो। धनु राशि के लोगों का मैरिज प्रपोजल, लव प्रपोजल या फ्रेंडशिप भी आपके लिए आ सकती है और ये काफी बैलेंस पर्सनैलिटी के खूबसूरत इंसान हो सकते हैं। कुछ लोगों के लिए ये medical स्टूडेंट हो सकते हैं, डॉक्टर हो सकते हैं, नर्स हो सकते हैं, इस तरह से आप इन्हें पहचान सकते हैं। और जो लोग रिलेशनशिप में हैं उनके लिए ऐसा लग रहा है कि आपके पार्टनर इस इस मंथ में एफर्ट्स करेंगे, रिश्ते को बैलेंस करने का काफ़ी हद तक वो एफर्ट करने वाले हैं, काफ़ी कोशिशें करेंगे इस रिश्ते को बनाए रखने के लिए, ऐसा दिख रहा है।
नेक्स्ट कार्ड आया है क्वीन ऑफ वॉन्स का। आप में से कुछ लोग एरीज, लियो, सेजिटेरियस के साथ भी रिलेशनशिप में है। मेष, सिंह और धनु राशि के ये इंसान हो सकते हैं, काफी खूबसूरत हैं। कुछ लोगों के ये बॉस हो सकते हैं या फिर ये एक अच्छी पोजीशन पे हैं, बहुत अच्छी जॉब है इनकी और वहाँ ये अथॉरिटी हैं, इस तरह का भी यहाँ दिख रहा है। काफी लोगों के लिए लग रहा है कि ये आपको एक सपोर्ट सिस्टम की तरह ट्रीट करेंगे, एक सपोर्ट देंगे आपको आपकी लाइफ में, इस तरह का भी दिख रहा है। और ये फायर साइन हो सकते हैं, तो इनका साथ मिलेगा। कुछ लोगों के लिए हो सकता है ये मैरिड पर्सन भी हो, पर ये आपको एक साथी के तौर पे देखते हैं। हो सकता है ये शादीशुदा हैं या आप शादीशुदा हैं, ऐसी एनर्जीज हैं यहाँ कुछ लोगों के लिए। वहीं नेक्स्ट कार्ड आया है एट ऑफ स्प्रिंग का। Stress that come from having many things happening at once, successful multitasking, sudden event और चेंज। जी, इस मंथ में हो सकता है आप ऑलरेडी मल्टीटास्किंग करते हैं, कैरियर के साथ आपने कुछ और क्रिएटिव टैलेंट है आपका, तो आप एक से ज़्यादा काम करने वाले हो सकते हैं या स्टडी के साथ जॉब करते हैं, ऐसा कुछ है आपके साथ, तो आप उसे बहुत सक्सेसफुली कर लेंगे, पर इस चीज़ में आपकी एनर्जी काफ़ी ज़ाया होगी। और नेक्स्ट कार्ड आया है टेन ऑफ ऑटमन का, बहुत ही अच्छा कार्ड आया है। Take step to ensure the financial security of your children और other loved ones, making wise investments और planning for retirement, honouring family tradition. जी, जिनके साथ आप आगे चल के शादी करेंगे ऐसे इंसान से आप इस मंथ में मिलेंगे और इनके साथ आपकी एक फैमिली होगी। तो इस मंथ में वो इंसान आपको दिख सकते हैं, मिल सकते हैं या उनका प्रपोजल आपके लिए आ सकता है और उनके साथ मिलकर हो सकता है आप जिनके साथ रिलेशनशिप में आगे के लिए लाइफ प्लान करते हुए दिख रहे हैं आप अपने पार्टनर के साथ, ऐसा भी दिख रहा है। और काफी डेप्थ में जाकर आप सोचने वाले हैं कि क्या आगे करना है आपको। नेक्स्ट कार्ड आया है एट ऑफ ऑटमन का और जो मैसेज है, do more research before proceeding, education in the form of seminar, going back to school और apprenticeships, excellent craftsmanship and long term trajectory. इस मंथ में आपका कैरियर बहुत अच्छा ग्रो होगा। जो भी आपका कैरियर पाथ है वहाँ आप बहुत सक्सेस अचीव करेंगे और एजुकेशन में भी आपका इंटरेस्ट रहेगा। कोई बड़ी डिग्री हासिल करने के लिए आप मेहनत करने वाले हैं और वो चीज़ आप कर भी पाएंगे, ऐसा भी दिख रहा है। तो एजुकेशन कैरियर के लिए बहुत अच्छा मंथ रहने वाला है ये आपके। नेक्स्ट कार्ड आया है किंग ऑफ विंटर का और knowledgeable, experience, fair minded, unemotional, इस तरह की क्वालिटी वाले कोई पर्सन आपसे कनेक्ट होंगे। और जो मैसेज है, get advice from someone professional and objective, public speaking, unemotional relationship. हो सकता है कोई इंसान है जो बहुत प्रैक्टिकल है, जीवन को आपको एक अलग नजरिए से देखना सिखा सकते हैं, पर ये इमोशनल बिल्कुल नहीं है, भावुक इंसान नहीं है, पर जीवन में ये वास्तविकता से आपको जोड़ने के लिए आए हैं इस मंथ में, तो इनकी एडवाइस को जरूर लें आप। और हो सकता है ये थोड़ी सी सख्त बात करें आपके साथ, पर ये आपको सही एडवाइस देंगे और ये जीवन में आगे बढ़ने के लिए प्रोत्साहित करेंगे, तो इनकी वाइस एडवाइस को जरूर लें और इस चीज पे ना ध्यान दें कि ये भावुक नहीं है और इनके वर्ड्स थोड़े हार्ड हैं, पर ये आपके सपोर्ट के लिए है इस मंथ में। और जीवन को लेकर आपको प्रैक्टिकल तरीके से सोचने की भी जरूरत महसूस होगी इस मंथ में, ऐसा आपको एडवाइस दी जा रही है।
नेक्स्ट कार्ड आपके लिए आया है द चैरियट का। Success that come from dedication and self discipline, celebrating your accomplishment, being in the spotlight. इस मंथ में आपका जो मेहनत है, आपकी जो करियर है, वहाँ बहुत सक्सेस अचीव करेंगे आप। मेहनत से आप बहुत कुछ बिल्ड कर लेंगे और सेलिब्रेट करेंगे अपनी सक्सेस को और काफ़ी लोगों की नज़र में रहेंगे, स्पॉटलाइट में रहेंगे, काफ़ी नेम फेम मिलने वाला है, ऐसा कुछ करेंगे आप। नेक्स्ट कार्ड आया है फोर ऑफ समर का। Trust that there is a reason for everything that happens, remove yourself from the negative emotions of others, focusing on that which frightens और वरीज you. जी, कुछ लोगों के साथ ऐसा है कि आपके आसपास बहुत ही टॉक्सिक लोग हैं, बहुत ही ऐसे लोग हैं जो जेलस है आपसे, बहुत जलन की भावना रखते हैं, खराब आपके लिए सोचते रहते हैं। तो ऐसे लोगों से अपने आप को दूर रखें, उनकी थॉट्स से दूर रखें, इविल आई से बचें आप और इनके साथ ज़्यादा टाइम स्पेंड ना करें जिनको आप समझते हैं कि आपके लिए सही नहीं है, उनसे दूर रहें और अपने आप पे फोकस करें, अपने करियर पे फोकस करें, ऐसा कहा जा रहा है। और अपनी एनर्जी को सही तरफ लगाने की कोशिश करें। और यहाँ जो कुछ भी आपके साथ हुआ है अभी तक उसका कोई ना कोई रीज़न है, कुछ क्वेश्चंस हैं आपके जिसके आंसर मिल सकते हैं इस मंथ में आपको। आपके लिए जो पर्सन आ सकते हैं उनके इनिशियल ज़ोडिएक साइन और आपके पार्टनर की तरफ से क्या मैसेज होगा। यू नाम से हो सकता है, पी ओ बी टी वी। आपके पार्टनर की राशि क्या हो सकती है? कैंसर, कर्क, जेमिनी हो सकते हैं वो, कर्क राशि, मिथुन राशि, स्कॉर्पियो हो सकते हैं, वृश्चिक राशि के हो सकते हैं, एरीज हो सकते हैं मेष राशि के, एक और ले लेते हैं, लियो भी हो सकते हैं सिंह राशि के। आपके पार्टनर की तरफ से आपके लिए क्या मैसेज होगा ये भी हम देख रहे हैं। It's hard for me to open up and I have anger issues, so please give me some time. जी, उन्हें बहुत गुस्सा आता है तो आप उन्हें थोड़ा समय दें, ऐसा कहा जा रहा है उनकी तरफ से। I feel very weak and expose. जी, उनसे कुछ गलत हुआ है इसीलिए वो अपने आप को बहुत कमज़ोर अनुभव कर रहे हैं और उनको लग रहा है कि उनकी फीलिंग्स को आप सही तरीके से नहीं समझ पाए या कुछ एक्सपोज हो गया उनकी लाइफ का आपके सामने। और लव एट फर्स्ट साइट, कुछ लोगों के लिए इस तरह का मोमेंट आ सकता है कि पहली नज़र का प्यार आपको हो जाएगा किसी से या किसी को आपसे हो सकता है, ये लव एट फर्स्ट साइट वाला सीन हो सकता है कुछ लोगों के लिए। I know this is spiritual plan. जी, आपके पार्टनर जो हैं वो ऐसा सोचते हैं कि ये एक स्पिरिचुअल जर्नी है। आप, आपके ट्विन फ्लेम आपसे इस मंथ में मिल सकते हैं और हो सकता है कुछ लोग ऑलरेडी इस जर्नी में हैं तो उनको ऐसा लगता है कि आपसे मिलना एक स्पिरिचुअल प्लान था।
The more I push you away only makes me want you more. जितना वो आपसे दूर होने की कोशिश करते हैं, जितना अपने आप को दूर रखने की कोशिश करते हैं, उतना ही ज़्यादा वो आपके प्यार में पड़ जाते हैं, ऐसा मैसेज है। I care about you deeply and you know that. जी वो आपकी बहुत ज़्यादा गहराई से आपकी परवाह करते हैं और आप ये बात जानते भी हैं। एक मैसेज और ले लेते हैं। I will never love someone the way I love you. जी उन्होंने ऐसा किसी को नहीं चाहा जैसा वो आपको चाहते हैं, ऐसा भी मैसेज है। I am trying to think of what I want to say to you. जी वो सोच रहे हैं कि वो आपसे क्या कहें मिलकर, ऐसा भी यहाँ मैसेज आया है। तो आप लोगों के लिए यही मैसेजेस थे और यही रीडिंग थी। अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you so much for watching my video. Have happy month Libra.